Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं सब लोग? I hope सब अच्छे होंगे। और लॉकडाउन में अगर आप पड़े पड़े बोर हो गए हैं और वर्कआउट वगैरह मन नहीं कर रहा है, क्योंकि घर में नहीं होता है ना, बाहर भी नहीं जा सकते जॉगिंग या वॉकिंग के लिए, तो आप इस तरह सिंपल वे में एक डिलीशियस पनीर की सब्ज़ी रेडी कर सकते हैं। या फिर आपके घर में इंस्टेंटली कोई आ गया है, आपको नहीं मालूम है, प्रिपरेशन नहीं है कुछ, है ना, तो आप इस तरह से बना सकते हो। और जिन लोगों को you know ज़्यादा हैवी पसंद नहीं आता है, ये बहुत हैवी सा हो जाता है और थोड़े सिंपल वे में ही सब्ज़ी अच्छी लगती है, तो आप इस तरह से पनीर ज़रूर ट्राई करें। I hope, मुझे मतलब पूरा विश्वास है कि आपको आपके घर में सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और पनीर देखिए कितना सॉफ्ट है, है ना, तो इस तरह से ज़रूर बनाएं पनीर और वीडियो को पूरा वॉच करना, है ना, जिससे कि आपको समझ में आए और थोड़ा टिप्स मैं दूंगी आपको, ठीक है। तो बिना टाइम वेस्ट किए, बिना गप गप किए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। सो, मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है। सो, यहाँ मैंने एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल लिया है, तो आप इसको चाहे तो सरसों के तेल में बना सकते हो। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर पनीर को फ्राई कर लूँगी, थोड़ा सा सेलो फ्राई करूँगी, ठीक है। तो पनीर को मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट लगता है, आप चाहे तो कच्चे भी डाल सकते हैं, बट मैं हमेशा पनीर को फ्राई करके ही डालती हूँ, ठीक है। उससे इसका टेस्ट और ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल चला जाता है। तो इसको थोड़ा सा मैंने यहाँ पे वीडियो को फास्ट कर दिया है, तो जल्दी जल्दी से मैं इसको फ्राई कर लूँगी, है ना। और इसकी के बचे हुए तेल में फिर मैं अपनी सब्ज़ी बनाऊँगी। तो यही मेरा मेन रीज़न है, नहीं तो ऐसा करना पड़ता है कि पहले सब्ज़ी एक कढ़ाई में बनाओ, फिर दूसरे पैन चढ़ाओ पनीर को फ्राई करने के लिए, है ना। तो ये सब चीज़ें मुझे बहुत ड्रामाबाजी लगती हैं। तो ओके, अब मैंने इसको अच्छे से निकाल लिया है, तेल को अच्छे से निकाल निकाल के निकाल लिया। अभी तेल जो बचा है कढ़ाई में, सो यहाँ पर मैं तेज़ पत्ता डाल दूँ, कुछ खड़े मसाले बेसिक से डालने हैं, जीरा डाल लिया है ना, और बस इतना ही डालना है। दो तीन लौंग डाल लेंगे हम इसमें और इसको थोड़ा सा भून लेंगे, क्योंकि तेल ऑलरेडी बहुत गर्म है तो ये जल्दी से हो जाएगा, है ना। और प्याज डाल लिया, एक मीडियम साइज़ का मैंने प्याज लिया है यहाँ पर। तो बहुत ही मतलब हल्की फुल्की सी सब्जी है, पता भी नहीं चलेगा आपको, you know paneer की सब्जी जैसे हैवी सी बनाते हैं ना, इस तरह से आप मेरी प्रीवियस वीडियो में देख सकते हो, एकदम ढाबे के स्टाइल में मैंने बनाई और शेयर किया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूँगी, तो वो उसको जाके ज़रूर चेकआउट कीजिए। और ये इन लोगों के लिए है जो ज़्यादा हैवी खाना पसंद नहीं करते हैं, ज़्यादा तेल वगैरह नहीं। अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने इसमें डाल दिया है, जिंजर गार्लिक का, तो इसको कूट के भी आप डाल सकते हैं और चॉप करके बारीक बारीक भी डाल सकते हैं। और अच्छे से भुन गया है, देख सकते हैं ना। टमाटर मैंने यहाँ पे डाल लिया, टमाटर मैंने एक बड़ा साइज़ का टमाटर है, तो ये आप दो मीडियम साइज़ की टमाटर भी यहाँ पे ले सकते हैं। और थोड़ा सा कुकिंग प्रोसेस को फास्ट करने के लिए मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया है, देख सकते हैं। थोड़ा सा मैंने मतलब यहाँ पे ना अच्छे से भून लेंगे इसमें, और नमक डाल देती हूँ मैं टमाटर में, जिससे कि थोड़ा जल्दी से सॉफ्ट हो जाए, पानी वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है, है ना। तो मसालों को जो है वही मेरा बेसिक सा फंडा है कि उसको अच्छे से भूनें आप, तभी आपके जो टेक्सचर होता है सब्जी का बहुत अच्छा आता है।
तो ये देखिए, और मीडियम फ्लेम पे आप रखें गैस को, है ना। तो या फिर अगर हाई फ्लेम पे रख रहे हैं मेरे जैसे तो चलाते रहे उसको बीच बीच में, नहीं तो लगने का थोड़ा सा डर रहता है। तो ये देखिए सब सब मसाले अच्छे से भुन गए हैं ना, अच्छे से ब्राउन हो गए हैं। तो आप वीडियो को पूरा वॉच कीजिए गाइस, जिससे कि मतलब आपको समझ में आए सारी चीज़ें, है ना। तो यही है। और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल लेंगे यहाँ पर, एक छोटी चम्मच और एक बड़ी चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटी चम्मच फिर से लाल मिर्ची पाउडर, ठीक है। तो इनको थोड़ा मिक्स कर देंगे हम लोग। यहाँ पे मैंने डाल दिया है इसमें थोड़ा सा आमचूर पाउडर, ठीक है, और एक थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल दिया है। तो ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास में है तो डालिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए। आमचूर पाउडर मुझे अच्छा लगता है, थोड़ी सी खट्टी खट्टासी आती है, ठीक है। तो आलू मैंने डाल दिए यहाँ पर, तो इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी, है ना। तो वही है, उसको थोड़ा सा ऐसे भून लेंगे हम पाँच मिनट ना, मतलब ऐसे एकदम से पानी नहीं डालेंगे। और आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं ड्राई करके आलू, मतलब you know ये थोड़े से बच गए थे आलू और मैंने इसमें ये डाल लिया है, ठीक है। तो यस, और ये देख सकते हैं अच्छे से इसको भून लेंगे। और पनीर और इसमें डाल के ऐसे भी you know इसको पका के खा सकते हैं, बट मुझे ग्रेवी ज़्यादा अच्छी लगती है तो मैं यहाँ पे ग्रेवी बनाऊँगी, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा भून लेंगे हम लोग, थोड़ा ढक के मैं इसको पकाऊंगी जिससे आलू थोड़े से पक जाए, पानी बाद में डालेंगे, अभी डालेंगे नहीं, ठीक है। तो ये टिप होती है मेरी आपके लिए, यहाँ पे ये टिप आपको काम करेगी ज़रूर कि पानी आप शुरू में ना डालें, अगर आप डालते हैं तो इस तरह से एक बार बना के देखिए तो मतलब आपको डिफरेंस पता चलेगा इसमें। तो ढक्कन लगा के थोड़ा सा पाँच मिनट, चार से पाँच मिनट इसको पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे, ठीक है। तो आलू जो है सॉफ्ट हो जाएंगे, फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट कुक हो जाते हैं आलू उसमें। इस तरह से हम कोई भी सूखी सब्जी बनाते हैं तो ऑब्वियस है उसमें पानी नहीं डालते हैं ना, तो इसी तरह से इसको पकाना है और ढक्कन लगा के पकाया आप इसमें, है ना, वरना सब उड़ जाता है इसमें, फिर वो थोड़ा सा पानी की ज़रूरत पड़ती है। सो एक टिप ये भी है कि पनीर को अगर आप नहीं फ्राई करके डालते, कच्चा डालते तो उसको फ्राई करके ज़रूर डालें एक बार, है ना, तो आपको पता चलेगा कितना टेस्टी लगता है। एक बार मतलब बनता है ट्राई करना, क्योंकि हर चीज़ें ट्राई करनी चाहिए, मतलब समझ रहे हैं ना। मैंने कच्चा भी करके देखा है बट मुझे उतना नहीं लगता है सही, और ये इसीलिए मैं फ्राई ज़रूर करती हूँ, शैलो फ्राई। तो इसको आप पनीर को ऐसे भी, सो यहाँ पर अभी ढक्कन हटा लिया है ना, और आलू जो है देखिए कितने मतलब मॉइस्चर आ गया है इनमें अच्छे से, आप देख सकते हैं ना, पानी भी मतलब रिलीज़ हो गया है इनका, तो अच्छे से मतलब ये अच्छे खासे से कुक हो गए हैं। बस इसको पाँच मिनट और पकाना है तो ये रेडी हो जाएंगे। बट अभी हमें इसमें, क्योंकि मुझे ग्रेवी रेडी करना है तो उसमें मुझे पानी डालना है, ठीक है। तो अभी मैं पानी डाल दूँगी इसमें, और ये डाल दिया मैंने यहाँ पर तीन ग्लास अपने पानी के, ठीक है। तो ये देखिए, और बस इसको अभी हम खुला ही पकाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा चला दूंगी मैं इसको, खुला ही पकाऊंगी। और गैस रखा है मीडियम फ्लेम पे, आप चाहे तो हाई फ्लेम पे भी रख सकते हैं। तो पानी थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही डालें क्योंकि कुक होने के बाद, सब्जी रेडी होने के बाद में इसका पानी रिड्यूस हो ही जाता है, थिक हो जाती है ग्रेवी ना। तो अभी ग्रेवी कच्ची है, इसके ऊपर झाग आ रहा है, थोड़ा सा चला दे बीच बीच में। और जब ये रेडी हो जाएगी तो इसके ऊपर से सारा झाग ख़त्म हो जाएगा और ऑयल आ जाएगा, है ना। वैसे तो मैं ज़्यादा ऑयल डालती नहीं हूँ सब्जी में, तो बट ये झाग वगैरह ख़त्म हो जाएंगे, फिर इस तरह से सब्ज़ी नहीं दिखती है रेडी हो। सो ये देख सकते हैं, थोड़ा सा वीडियो को मैंने फास्ट कर दिया है ना, क्योंकि वही है। और मैंने मतलब पूरा दिखाने की कोशिश करती हूँ जिससे आपको समझ में आए। तो यहाँ मैंने इसको 10 से 15 मिनट इसको पका लिया है हाई फ्लेम पे। पानी डालने के बाद मैंने इसको अच्छे से 10 से 15 मिनट पकाया गाइस। तो मैं टाइम बता रही हूँ आपको कि इतनी देर में ये सब्ज़ी रेडी हो जाती है। और यस, बहुत ज़्यादा सही लगती है। जो बच्चे you know ज़्यादा इस तरह की सब्जियाँ नहीं खाते हैं कि जो हैवी सी हो जाते हैं, डाइजेशन जिसको प्रॉब्लम है, है ना, तो वो इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपको ज़रूर पसंद आएगी। थोड़ा सा हम इसको ढक के यहाँ पे पका लेंगे, मतलब है ना, जिससे मतलब वही है, कम कर ले अपनी आंच, जो गैस की फ्लेम है मीडियम कर लीजिए या फिर वही है लो टू मीडियम कर लीजिए, ठीक है।
सो गाइज़ अगर आप बहुत ज़्यादा इजी वे में और आपको नहीं आता है ये सब ग्रेवी वगैरह रेडी करना है ना, और आपके यहाँ इंस्टेंट कोई गेस्ट आ जाते हैं या कोई सेलिब्रेशन है, कोई एकदम से सरप्राइज पार्टी आपने ऑर्गेनाइज़ की है।
सो यहाँ पर देखिए पनीर की सब्जी एकदम रेडी हो गई। थोड़ा सा मैंने इसको धनिया पत्ते के साथ में गार्निशिंग कर लिया है और कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग दिख रही है ना, तो इसको बनाना तो ज़रूर बनता ही है, आपके घर में सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो पनीर के बड़े-बड़े पीसीस मैंने रखे हैं जो मतलब देखने में अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे आप छोटे-छोटे पीसीस अपने अकॉर्डिंग जिस भी शेप में आपको अच्छे लगते हैं वैसे आप इसको कट कर सकते हैं, ठीक है। तो यही था। और ये देखिए धनिया पत्ता डाले इसमें ज़रूर, बहुत टेस्टी लगता है, ठीक है। तो चॉप करके तो मैं डालूंगी ही बाद में, बट मैंने इसको यहाँ पे आपको रिकॉर्डिंग करने के लिए थोड़ा सा यहाँ पे रख दिया। पनीर देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है। तो पनीर को डालने के बाद ना इसको यहाँ पे मैंने 2 मिनट पका लिया है, मतलब लास्ट में ही पनीर डालना है, तो वही है। और वीडियो को मतलब ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को अगर वीडियो पसंद आती है तो, मेहनत दिखती है तो, ठीक है। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।